अगे कबर में बात करते हैं सेदो जिरे की जहां अस्पताल के ब्लड बैंक के एक कमरे में सौर्ट सर्किट से आग भड़क उठी आग से कोई नुकसान नहीं हुआ है लेकिन यदि समय पर कर्मचारी कंट्रोल नहीं कर पाते तो बड़ी धुर्गटना हो सकती थी जानकारी के अनुसार जिस कमरे में लोगों से रक्त लेने की प्रक्रिया की जाती है उसी कमरे में आग भड़की है वहां लगे एसी के पास से बिजली का सौर्ट सर्किट हुआ जिससे आग लग गई और धुआ निकलने लगा था ब्लड बैंक आग बुझाने के उकरण रखे थे लेकिन वहां ड्यूटी पर तैनात कर्मचारियों को जानकारी ना होने के कारण आग बुझाने में देरी हुई और मशक्कत करनी पड़ी जिना अस्पताल के सिविल सर्जन डॉक्टर जी एस परिहार ने बताया कि सनिवार की देर राध ब्लड बैंक के कब्रे में सौर्ट सर्किट से आग लगी थी और धुआ निकलने लगा था जिस पर जल्द ही काबू पा लिया गया कोई नुकसान नहीं हुआ है वहां लगे एसी के कुछ तार जले हैं जिसे ठीक करा लिया जाएगा आप बुछाने के उपकरण सिलेंडर ब्लड बैंक में रखे हुए हैं हमने उसकी अभी और भी कराई है और सिलेंडर रिफिल करके रखे हुए हैं जो कर्मचारी ड्यूटी पर थे उन्हें हो सकता है जानकारी नहीं थी इस लिए परिशान हो गया हमने कर्मचारीों को हिदायत दी है कि जहां बह ड्यूटी करते हैं वहां के सुरक्षा उपकरणों सही अन्य पूरी जानकारी रखे सिविल सर्जन ने बताया कि वहां ड्यूटी पर तक निसान तैनात थें और उन्हें जैसे ही जानकारी रगी कि आग लग गई है तो तदकाल काबू पा लिया है सर्व सुविधायोग नेशनल होस्पिटल समान तिराहा रीवा में अग कैंसर का सफल उप्चार और आपरेशन की सुविधा उपलब्थ है हमारे यहां मिल रहा है आयश्मान भारत निरामय योजना का लाब आयश्मान जन आरो के योजना के तहट सभी प्रकार के मेडिकलेम की सुविधा उपलब्थ है हमारे यहां लेजर कैंसर, अस्थी रोग, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ओप्रेशन अबरीवा के नैशनल हस्पिताल में उपलब्थ है नैशनल हस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेस पटेल के द्वारा उपलब्थ करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 9691288560 या फिर संपर्क करें 7566831551 पर हमारा पता है नैशनल हस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करें 07662359974 या फिर संपर्क करें 860028859900 पर